नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कंचन भारत वाज और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जीवन खोश दोस्तो आयूरवेट में ऐसी बहुत सी चीजों का जिक्र है जो सेहत की छोटी मुटी बिमारियों का हल है उन्हीं में से एक है बिच्चो बूटी यानि की नेटल लीफ दोस्तो ये आयूरवेट में दवाई के तौर पर इस्तमाल की जाती है इसमें प्रोटीन, आयरन, केलशियम, पोटैशियम, मेंगनीशियम, सोडियम, फाइबर, कार्बोहाइडरट अच्छे खासी मात्रा में होते है इसके अलावा इसमें वाइटमेन, थाइमेन, सेलेनियम भी मौझूद है जो दवाईयों की तरह काम करते है तो चलिए, आज के इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि बिच्छू बूटी किन हेल्फ प्रॉब्लम के लिए वर्दान है और साथ ही ये भी बताएंगे कि महिलाओ के किन-किन प्रॉब्लम में ये आपको हेल्प कर सकता है लेडीज में irregular periods या periods खुल कर नहीं आना ये एक आज कर आम प्रॉब्लम मन गई है ऐसे में बिच्छू बूटी आपकी हल्प कर सकती है अगर आप भी इन प्रॉब्लम से गुजर रही हैं तो आप भी इसको अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें आप बिच्छू बूटी को सलाद के रूप में खा सकती हैं इसके पत्ते अब जैसे नॉर्मल सलाद खाती हैं उसमें शामिल करके आप खा सकती हैं इसके अलावा आप चाहें तो बिच्छबूटी के पत्तों की सबजी बना सकती हैं और इसके पौधे की जड़ को उबाल कर चाय बना सकती हैं। ये आप पर है कि आप इसको अपनी डाइट में किस तरह से शामिल करना चाहती हैं। आजकल तो मार्केट में इसके कैपसूल्स भी बहुत इसली अविलिबल हैं। तो चाहें तो आप बिच्छबूटी के कैपसूल्स पानी या दूद के साथ ले सकती हैं। लेकिन आप इसको डाइट में शामिल करने से पहले डॉक्टर की सलह जरूर जरूर लें। महिला हो या पुरुष बालों की समस्या से हर कोई जूसता है। बालों से जूरी परिशानियों को दूर करने के लिए नेटलिफ मददगार साबित हो सकता है। पुल्यूशन और लाइफ स्टाइल की वचा से हमारे बाल काफी ज्यादा, रूखे और बेजान हो जाते हैं। ऐसे में ये आपके लिए फाइदे मंद हो सकता है। इस लीफ की मदद से आप गंजेपन तक की समस्या से राहत पा सकते हैं। स्किन की समस्याओं को ठीक करने के लिए बिच्छु बूटी के पत्ते फाइदे मंद हो सकते हैं। इसके इस्तेमाल से स्किन में होने वाली जलन, रैश्द, खुजली और चुबन की समस्याओं से बचा जा सकता है एक्जिमा और दात की समस्याओं से भी बचा जा सकता है ऐसे में आप बिच्छु बूटी को अपनी डाइट में शामिल करें और स्किन की छोटी मुटी प्रॉब्लम्स, एकने, रैश, खुजली, चुबन, जलन इन सब समस्याओं से राहत पाएं आप बिच्छु बूटी के पत्ते को पैक की तरह इस्तमाल कर सकते हैं इसके पत्ते को आप पीस लें, इसमें गुलाब चल थोड़ी सी मात्रा में मिलाएं जिससे की इसका पेस्ट थोड़ा साथ ठेक हो जाए और इसे अपने फेस पर लगा लें पांच से साथ मिनट बाद आप नौनल पानी से इसे धो सकते हैं देखेगा, हफते बर में आपको फरक खुद महसूस होने लगेगा बिच्चो बूटी के सेवन से प्रोस्टेट बढ़ने की समस्या से भी बचा जा सकता है शरीर में प्रोस्टेट बढ़ना और प्रोस्टेट कैंसर दोनों ही गंभीर साबित हो सकते हैं प्रोस्टेट एक ऐसी ग्लैंड होती है जो पुरोश की आयो के साथ साथ बढ़ती है लेकिन जरुवत से ज्यादा प्रोस्टेट बढ़ने से कैंसर का खत्रा बढ़ता है ऐसे में प्रोस्टेट बढ़ने से रोकने में बिच्चो बूटी आपकी मदद कर सकती है बदलते मौसम और पोल्यूशन के कारण लोगों में बुखार, एस्टमा और एलर्जी जैसे शिकायते काफी ज्यादा बढ़ रही है ऐसी कंडिशन में बिच्छो बूटी का सेवन करना एस्टमा रोग्यों के लिए काफी ज्यादा फायदेमंद हो सकता है दोस्तो पेट की समस्याएं जैसे ऐसे एसडिटी, पेट दर्द और ऐसी कई अन्या समस्याएं आजकल आम हैं और उन्ही में से एक है अल्सर की समस्या ये समस्या गलत, लाइफ स्ट्राइल, गलत खाने पीनी के कारण होती है जो कई बार गंभी रूब भी ले लेती है ऐसी कंडिशन में नेटर लीफ के सेवन से कुछ हद तक अराम मिल सकता है बिच्छो बूटी में एंटी अलसर गुण मौजूद होते हैं इसके अलावा ये ऐसे डिटी से भी रहत दिला सकता है तो दोस्तों आज आपने इस वीडियो में जाना कि बिच्छो बूटी यानि नेटर लीफ के क्या-क्या फायदे हैं और आपने इसे इस्तमाल करने का तरीका भी इस वीडियो से जान लिया अब ये भी जान लीजिए कि जो लोग बिच्छो बूटी को घर में बगीचो में शामिल करना चाहते हैं तो वो इसे कैसे घर में लगा सकते हैं देखे, आपको करना ज्यादा कुछ नहीं है, बस ये ध्यान देना है कि इसकी मिट्टी में नमी बरकरार रहनी चाहिए और रोजाना इसको आधी से एक ग्लास पानी जरूर दे, आप देखेगा 15-20 दिन में इसका अंकुर फूटेगा और बिच्छो बूटी लग जाएगी तो देखा आपने कितना आसान है इन हरबल जड़ी बूटियों को घर पर लगाना और आपको ये फायदा भी देंगी फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन ऐसे ही कुछ काम के वीडियोस हम आपके लिए लाते रहेंगे आपको जीवनकोश के लेकिन सब्सक्राइब करना होगा